Maa Ki Baatein, श्रीमती सरयुबाला सेन से वार्तालाप। एक दिन सुबह माँ और गोलाप माँ गंगा स्नान करने जा रही थी। गोलाप माँ ने कहा, माँ तेल लगा लो। माँ ने कहा, मैं तेल नहीं लगाऊंगी। गोलाप माँ के अनुरोध करने पर माँ ने कहा, मेरे तेल लगाने पर सभी लोग तेल लगाएंगे, तेल लगाकर गंगा स्नान को नहीं जाना चाहिए। एक दिन किसी स्त्री भक्त ने अनुतप्त होकर माँ से पूछा, माँ हम लोगों के लिए क्या उपाय है? माँ ने थोड़ा नाराजगी प्रकट करते हुए कहा, तुम लोगों के हर साल बच्चे होंगे, थोड़ा सा भी संयम नहीं। मेरे पास आकर हम लोगों के लिए क्या उपाय है कहने से क्या होगा? माँ के रामेश्वर से लौटकर आने के बाद एक दिन मैंने उनसे पूछा, माँ क्या देखकर आई है बताइए? माँ ने कहा, बहुत से लोग मुझे देखने आए थे। वहाँ की लड़कियाँ खूब लिखना पढ़ना जानती हैं। मुझे उन लोगों ने लेक्चर देने को कहा। मैंने कहा, मैं लेक्चर देना नहीं जानती, यदि गौरदासी आती तो वह देती। एक दिन माँ ने कहा, जो महान होता है वह एक ही होता है, उसके साथ दूसरे की तुलना नहीं हो सकती, जैसे गौरदासी। अन्य एक दिन माँ ने राधु की बीमारी के लिए उसे ताबीज़ पहनाया और देवता के निमित्त पैसा निकाल कर रखा। हम लोगों ने पूछा, माँ आपने ऐसा क्यों किया? आपकी इच्छा से ही तो सब होता है। माँ ने कहा, बीमारी होने पर देवताओं से मनौती मानने पर विपत्ति कट जाती है और जिसका जो प्राप्य है उसे वहाँ देना पड़ता है। मानिकलता के किसी भक्त के घर पर एक बार गौरी माँ असाध्य चेचक रोग से ग्रसित हो गई। भक्त की माँ तथा अन्य सभी ने प्राणपण से उनकी सेवा की थी। यह सुनकर माँ ने कहा, आ की माँ इस जन्म में ही मुक्त हो जाएगी। गौरदासी की बीमारी में जिसने दिए की बत्ती भी उठा दी है वह भी मुक्त हो जाएगी।